ओम शांति। आज 14 जनवरी 2024 है। सदा प्रसन्न चित्त रहने के लिए हमें क्या करना है, कौन सी बात की स्मृति लानी है और किस चीज़ का दर्शन करना है, ये आज का Slogan बता रहा है। सुनते हैं आज का Slogan. जो स्वयं का दर्शन करते हैं वही सदा प्रसन्न चित्त और सर्व प्राप्ति के अधिकारी रहते हैं। बाप दादा ने हम सबको स्वदर्शन चक्रधारी का टाइटल दिया है। स्वदर्शन चक्रधारी अर्थात पूरे कल्प के चक्र के अंदर स्वयं का निजी स्वरूप का दर्शन करने वाले। और हम सबको पता है हमारे निजी स्वरूप हैं पांच स्वरूप। पहला अनादि स्वरूप, निराकारी ज्योति बिंदु स्वरूप, जब हम परम धाम में थे तब की स्वरूप। दूसरा है आदि स्वरूप, जब हम सोलह कला संपन्न थे, संपूर्ण निर्विकारी थे, देवी देवताएं सतो प्रधान कंचन काया वाले शरीर के अंदर सतो प्रधान आत्मा निवास करते थे, वही स्वरूप। तीसरा है पूज्य स्वरूप, जो मंदिरों में बहुत सुंदर संपूर्ण देवी देवताओं की मूर्त हम स्थापित करते हैं और उनकी पूजा करते हैं, वही मूर्त पूज्य स्वरूप हमारे ही स्वरूप है। और चौथा है ब्राह्मण स्वरूप। इस संगम युग के सर्वश्रेष्ठ जन्म, पूरे कल्प के सर्वश्रेष्ठ जन्म, ये ब्राह्मण स्वरूप है, संपूर्ण पवित्रता की निशानी है, कमल पुष्प समान जीवन है। और पांचवा है फरिश्ता स्वरूप, डबल लाइट स्थिति, कर्मातीत स्थिति, उड़ करके अर्श से अर्श पर उड़ करके सर्व की सेवा करने वाले। इन पांचों स्वरूप का दर्शन करना, इसी को ही कहा जाता है स्वदर्शन चक्रधारी। इन पांचों स्वरूपों में जो एक कॉमन बात है वो है पवित्रता, दिव्यता, सत्यता। और इन्हीं पवित्रता, दिव्यता और सत्यता को जब हम देखते हैं, उसका दर्शन करते हैं, तो हमारे मन के अंदर वो शक्ति पवित्रता की, सत्यता की और वो दिव्यता की आ जाती है।
और कहा जाता है पवित्रता सुख शांति की जननी है। जब हम उस पवित्रता को अपने मन के अंदर अनुभव करते हैं तो मन के अंदर स्वतः ही प्रसन्न चित्त, प्रसन्नता आ जाती है और जहाँ प्रसन्नता है वहाँ सर्व भाग्य स्वतः ही आ जाती है। पवित्रता सुख और शांति और संपदा की जननी होती है। इसीलिए जब हम स्वदर्शन चक्र को घुमाते हैं तो बाबा कहते हैं माया का गला कट जाता है। क्यों? क्योंकि पवित्रता की शक्ति आती है और साथ-साथ जहाँ पवित्रता है वहाँ भाग्य के अधिकारीपन की प्राप्ति भी हो जाती है। ओम शांति।